हाँ जी, वेलकम बैक गाइस. आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं किस तरीके से हम हमारे Facebook Business Manager को वेरीफाई कर सकते हैं। वैसे तो एक वेरीफाइड बिजनेस मैनेजर के बहुत सारे फायदे हैं, बट आज के टाइम में सबसे ज़्यादा जो वेरिफिकेशन का यूज़ है वो इसलिए किया जा रहा है ताकि आपको व्हाट्सएप की जो एपीआई है वो मिल सके। फाइन, तो हम लोग सबसे पहले देखने वाले हैं किस तरीके से इसको हम वेरीफाई कर सकते हैं अपने बिजनेस मैनेजर को, काफ़ी डिटेल में समझेंगे। अभी अगर मैं बात करूं तो आज ही मैंने ये वाला जो आप देख रहे हो बिजनेस मैनेजर, इसको हम लोगों ने अभी वेरीफाई किया, आप डेट भी देख सकते हो। तो क्या-क्या तरीके हम लोगों ने यूज़ किए हैं, किन-किन डॉक्यूमेंटेशन को हम लोगों ने यूज़ किया, इन सभी चीज़ों को समझते हुए हम लोग देखेंगे पूरी की पूरी प्रोसेस क्या है, किस तरीके से हम हमारे बिजनेस मैनेजर को वेरीफाई कर सकते हैं। फाइन, तो इसके लिए सबसे पहले जो डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है वो आप तैयारी कर लें, क्योंकि आपका अगर कोई जेन्युइन बिजनेस है तभी आप उसको वेरीफाई कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं कर सकते। तो यहाँ पर आप देखो, इंडिया में आप इन इन डॉक्यूमेंट्स को जो है वो यूज़ कर सकते हैं। मैंने जो भी आपको बिजनेस मैनेजर दिखाया उसको वेरीफाई करने के लिए जिस डॉक्यूमेंट का मैंने इस्तेमाल किया वो पैन कार्ड था, जो हमारे बिजनेस का पैन कार्ड है, और साथ ही साथ जो जीएसटी का सर्टिफिकेट था वो। तो अगर आप इन दो चीज़ों के साथ जाते हैं तो डेफिनेटली जो आपका बिजनेस है वो वेरीफाई हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात होगी नहीं। तो कल मैंने रात में वेरिफिकेशन की रिक्वेस्ट जो है वो सबमिट करी थी अराउंड 11 बजे रात में, और सुबह 6-7 बजे के आसपास मेरे पास मेल आ गया था कि हमारा जो बिजनेस मैनेजर है वो वेरीफाई हो गया है। तो ये प्रोसेस हम लोगों ने जो करी हुई है, मैं एक एक करके सारी चीज़ें आपको बताता हूँ। फाइन, यहाँ पर मेरे पास एक बिजनेस मैनेजर है। फाइन, तो वेरिफिकेशन की जो प्रोसेस है उसके लिए आपको यहाँ पर जो बिजनेस इन्फो आपको दिख रहा है इसके ऊपर आपको जाना पड़ता है, ठीक है। और यहाँ पर आप मेक श्योर करें कि जो बिजनेस की सारी डिटेल्स हैं वो आपकी प्रॉपर हो, यहाँ पर सारी डिटेल्स आपकी प्रॉपर होनी चाहिए। और यहाँ पर आपको जो बिजनेस वेरिफिकेशन स्टेटस है वो अनवेरीफाइड दिख रहा है। तो जब आप इसके ऊपर व्यू डिटेल्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको कहीं पर भी इसके वेरिफिकेशन का ऑप्शन नहीं दिखेगा। फाइन, और अगर दिखेगा भी तो कुछ केसेस में आप ऐसा देखते हो कि आपको ग्रेड दिख रहा है यहाँ पर, मतलब आप क्लिक करके वेरिफिकेशन की प्रोसेस को स्टार्ट नहीं कर सकते, क्योंकि जब तक आप वेरिफिकेशन की प्रोसेस को स्टार्ट नहीं करेंगे आप अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड कहाँ करेंगे। तो ये आपको यहाँ पर दिखता नहीं है। अब इसके लिए आपको एक ट्रिक जो है उसको यूज करना पड़ता है। दैट इज बेसिकली आपको एक डमी टाइप की एप्लीकेशन जो है वो क्रिएट करनी पड़ती है ताकि आपका यहाँ पर जो ऑप्शन है वो विजिबल हो जाए। अब उस एप्लीकेशन का एज सच हम लोग कोई बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं। उसका जो पर्पस है केवल और केवल यही है ताकि हमारा जो बिजनेस वेरिफिकेशन का ऑप्शन है वो यहाँ पर दिख जाए। तो हम लोग क्या करेंगे, सिंपली हम लोग यहाँ पर आ जाएं अपने बिजनेस मैनेजर के अंदर ही, आप अकाउंट्स वाले सेक्शन में जाएं, आप ऐप्स में जाएं और ऐड करके आप क्रिएट न्यू ऐप आईडी कर दें यहाँ पर, ठीक है। मैं थोड़ा सा लॉग इन कर लेता हूँ एक बार के लिए यहाँ पर, और यहाँ पर आपको क्या करना है, बिजनेस सेलेक्ट कर लेना है। जो मैं स्टेप्स बता रहा हूँ आप करेंगे तो बड़ी आसानी से हो जाएगा। मैं बिजनेस सेलेक्ट कर लूँगा, उसके बाद मैं नेक्स्ट के ऊपर आ जाऊँगा। ऐप का कॉन्टैक्ट नेम हो गया और यहाँ पर मैं इस ऐप का नाम रख देता हूँ, मैं अपने ही नाम से रख सकता हूँ, Umar Tazkeer ऐप आप रख दो या testing app, whatever you want आप कर सकते हो। मैंने बताया ना इसका कोई बहुत ही खास पर्पज़ नहीं है, बस केवल हमें इसमें वेरिफिकेशन करना है, बस उसीलिए ये रिक्वायर्ड है, बाकी हम इस ऐप को फर्दर किसी और चीज़ के लिए यूज़ नहीं करने वाले हैं। तो अगर वो कहीं पर बीच बीच में आपसे पासवर्ड वगैरह आपका प्रॉम्प्ट करता है तो आप पासवर्ड वगैरह मेंशन कर दें। तो इस चीज़ को करने के बाद यहाँ पर जो है आपकी जो एक ऐप है वो बन गई। अब कुछ बेसिक सी सेटिंग्स आपको करनी है। जैसे मैं सेटिंग्स में जाता हूँ और बेसिक वाले सेक्शन में अगर मैं जाऊँ यहाँ पर, ठीक है, तो आप देख लेना एक बार कि आपका डिस्प्ले नेम यहाँ पर क्या है, कॉन्टैक्ट ईमेल क्या है, सारी चीज़ें आप देख लें। और यहाँ पर जो वेरिफिकेशन का ऑप्शन आपको यहाँ पर भी दिख रहा है ना, ये देखिए बिजनेस वेरिफिकेशन का, और ये इनकम्प्लीट दिख रहा है और कंप्लीट वेरिफिकेशन का ऑप्शन आपको यहाँ पर आ नहीं रहा है, है ना। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर कई बार देखते हैं आपको कंप्लीट वेरिफिकेशन का ऑप्शन दिख जाता है, बट अगर यहाँ पर आपको नहीं दिख रहा है, उसके बाद आप ऐप रिव्यू में जाएंगे, यहाँ पर रिक्वेस्ट के ऊपर जाएंगे आप। रिक्वेस्ट के ऊपर जाने के बाद आप यहाँ पर रिक्वेस्ट परमिशंस और फीचर्स के ऊपर क्लिक करेंगे, ठीक है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर जाएं और वीडियो सेलेक्ट कर लें, ठीक है। मैं यहाँ पर वीडियो एक बार के लिए सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर अगर आप देखें तो लाइव वीडियो एपीआई आपको दिख रही है, बस रिक्वेस्ट एडवांस एक्सेस कर दें लाइव वीडियो एपीआई का, ठीक है। और आप वापस आ जाएं यहाँ पर सेटिंग्स के ऊपर, मैं वापस आ जाता हूँ बेसिक सेटिंग्स जो है हमारी उनके ऊपर, ठीक है। यहाँ पर आपको कुछ ये एरर्स जो है वो दिखाई देगा एक बार कि आपको जो आपका ऐप आइकन है वो मेंशन करना है, प्राइवेसी पॉलिसी जो है वो मेंशन करनी है, कैटेगरी जो है वो मेंशन करनी है। अगर आप चाहें तो वो मेंशन कर दें, अगर नहीं भी करेंगे तब भी आपका जो ऑप्शन है वो एक्टिवेट हो जाएगा। मैं यहाँ पर वापस आ जाता हूँ। तो उतनी चीज़ करने के बाद मैं वापस आ चुका हूँ अपने बिजनेस मैनेजर के ऊपर और यहाँ पर अब जो हमारा स्टेटस था उसमें मैं व्यू डिटेल्स में जाता हूँ। अब आप देखो यहाँ पर आपको वेरिफिकेशन फॉर Umar Tazkeer आपको यहाँ पर दिख रहा है, फाइन। अब आपको क्या करना है, पेंडिंग सबमिशन दिख रहा है क्योंकि मैंने पहले भी इसमें ट्राई वगैरह किया हुआ है इसलिए पेंडिंग दिख रहा है। बट आपको क्या करना है बेसिकली, बट आपको अगर कोई दूसरा भी ऑप्शन दिख रहा है तो कोई दिक्कत की बात नहीं, बट ये ऑप्शन आपको दिखना चाहिए यहाँ पर बस कंटिन्यू करने के लिए। मैं कंटिन्यू करूंगा यहाँ पर और ये आपको डिटेल्स दे रहा है कि क्या क्या चीज़ों की आपको जरूरत पड़ती है, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया। अगर आपके पास जीएसटी है और कंपनी का या बिजनेस का अगर आपके पास पैन है तो कोई दिक्कत की बात होती नहीं है। मैं गेट स्टार्टेड के ऊपर क्लिक करूंगा, कंट्री मैं अपनी इंडिया सेलेक्ट कर लूंगा, ठीक है। यहाँ पर सारी चीज़ें आपको ठीक तरीके से थोड़ी सी मेंशन करनी है। ऑर्गेनाइजेशन का नाम क्या है आपका, जो जीएसटी के ऊपर आपके एड्रेस है मेक श्योर करें वही आप यहाँ पर मेंशन करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। उसके बाद यहाँ पर अपना टाउन, सिटी, ये सारी इन्फॉर्मेशन आप सेलेक्ट कर लें, अपनी Website डाल दें और उसके बाद आप नेक्स्ट कर दें। यहाँ पर वो आपसे जो आपके डॉक्यूमेंटेशन है, ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन, उनको अपलोड करने की बात करेगा। तो जैसे अगर आपके नाम से रिलेटेड कोई और भी बिजनेसेस जो पॉपुलर हैं वो होंगे तो वो आपको यहाँ पर बता देगा कि select if this is something which you want to verify for, मतलब ये अगर आपका बिजनेस है तो आप सेलेक्ट कर लें। बट अगर यहाँ पर आपको लिस्ट में कहीं नहीं दिख रहा है तो माई ऑर्गेनाइजेशन इजंट लिस्टेड करके मैं आगे नेक्स्ट के ऊपर बढ़ जाऊंगा, ठीक है। अब यहाँ पर आपको वेरिफिकेशन के लिए किसी चीज़ को जो है वो मेंशन करना है। तो अगर आपकी Website होगी, आपकी ऑफिशियल Website होगी, तो उस डोमेन के ऊपर आपका जो ईमेल एड्रेस होगा मैं आपको वही रिकमेंड करूंगा, उसको आप यूज़ करें, तुरंत का तुरंत हो जाता है वो। तो यहाँ पर जैसे अगर मेरी Website Umar Tazkeer dot com है, मेरे पास ईमेल है admin at the rate Umar Tazkeer dot com, तो मैं उसको यहाँ पर यूज़ कर लूंगा, ठीक है। ये अभी हमसे बाद में पूछेगा, ठीक है, बट आप ये वाला मेथड सेलेक्ट कर लीजिएगा ईमेल वाला। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट कर लेंगे। अब हमसे ये डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने को कहता है, फाइन। तो लीगल नेम को वेरीफाई करने के लिए आप यहाँ पर जो है अपलोड कर सकते हैं अपना पैन। मैंने पैन अपलोड किया था।
एड्रेस को वेरीफाई करने के लिए हमने यहाँ पर जीएसटी अपलोड करा था, जो हमारा जीएसटी सर्टिफिकेट होता है, क्योंकि पैन के ऊपर आपका जो एड्रेस है वो नहीं होता है बेसिकली। तो लीगल नेम को ऑथराइज करने के लिए, वेरीफाई करने के लिए बेसिकली हम लोगों ने हमारे पैन को अपलोड किया और यहाँ पर हमने हमारे जीएसटी को अपलोड किया था, राइट। और उसके बाद अपलोड करने के बाद जब ये दोनों ही डॉक्यूमेंट्स आप अपलोड कर देंगे, उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है और वो आपसे फिर वो आपके ईमेल पूछेगा, जो अभी मैंने आपको दिखाया था ना कि एट द रेट करके ईमेल है, वो ईमेल आप मेंशन कर दीजिएगा, जैसे admin at the rate Umar Tazkeer dot com, ये मैंने ईमेल डाल दी। उसके ऊपर आपके पास कोई कोड आ जाएगा, उस कोड को आपको यहाँ पर मेंशन करना है और आपके जो ये डॉक्यूमेंट्स हैं ये वेरिफिकेशन के लिए अपलोड हो गए। बस इतनी ही प्रोसेस है और कुछ भी नहीं, ठीक है। देखो, अगर आपके पास डॉक्यूमेंट सही नहीं है, डॉक्यूमेंट्स गड़बड़ है, फिर आपको हमेशा प्रॉब्लम आएगी। अगर सारी चीज़ें आपकी ठीक है तो वेरिफिकेशन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। जैसे मैंने बताया आपको ना, सात आठ घंटे के अंदर ऑलमोस्ट मेरा पिछला वाला जो बिजनेस मैनेजर है वो वेरीफाई हो गया। ऐसे कितने ही बिजनेस मैनेजर्स को हम लोग रेगुलरली बेसिस पर, क्योंकि हमारे बहुत सारे क्लाइंट्स काम करते हैं तो हम वेरीफाई करते रहते हैं। बट क्योंकि ये कल मैंने किया, मुझे लगा आप लोगों को मैं बता देता हूँ ताकि बहुत सारे लोग इससे सीख सकें। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा और जिन जिन का भी बिजनेस वेरिफिकेशन नहीं हुआ है कर लें, क्योंकि जब आप Whatsapp Api वगैरह की सर्विस लेने जाएंगे, मतलब आजकल लोग चर्चा तभी करते हैं बिजनेस वेरिफिकेशन की जब उनको Whatsapp Api की जरूरत पड़ती है, अदरवाइज वो कोई बहुत ही खास ऐसा एडवांटेज बिजनेस वेरिफिकेशन से ले नहीं पाते हैं। तो जब उनको Whatsapp Api की जरूरत पड़ती है तभी उनको याद आती है बिजनेस वेरिफिकेशन की, और इसीलिए आज के टाइम में थोड़ा सा बिजनेस वेरिफिकेशन, अ, थोड़ा पॉपुलर हो गया, क्योंकि बहुत सारे लोग Whatsapp Api वगैरह का इस्तेमाल कर रहे हैं। आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको यूजफुल लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.